Hello all and welcome to NEETnow. NEETnow में हम कर रहे हैं छोटे छोटे टॉपिक्स और उसी में कंटिन्यूएशन के साथ आज हम देखने जा रहे हैं Body fluids and circulation से Rh grouping. देखिए, हमको पता है कि हमने पढ़ी है ABO grouping, तो अब ये Rh grouping क्या है? Rh grouping की बात करें तो ये होता है रीसस एंटीजन, जो कि रीसस मंकी से काफ़ी सिमिलर है और इसीलिए इसको Rh grouping कहते हैं। तो ये क्या है? What is Rh? Rh antigen ये प्रेजेंट होता है आपके RBCs पे, ठीक ABO grouping जैसी होती है, ठीक वैसे ही आपकी Rh grouping भी होती है। अब 80% ऑफ the population, यानी कि हम लोगों में 80% पॉपुलेशन तक प्रेजेंट होता है, कभी कभी एब्सेंट भी होता है। तो ऐसे लोग जिनके पास Rh grouping होती है या Rh antigen आपके RBC पे होता है सरफेस पे, उनको कहते हैं Rh positive, यानी कि presence of Rh antigen on the surface of RBCs, ठीक है। और वहीं अगर मैं बात करूं Rh negative की, तो ये होगा एब्सेंट। हालांकि इनकी तादाद, यानी कि जो Rh positive लोग हैं, इनकी तादाद काफी ज्यादा है, नियरली 80% ऑफ the population. तो बाकी 20% जो है वो है Rh negative. अब Rh negative के बारे में एक चीज हम लोगों को समझ लेनी है, वो ये है कि अगर Rh negative type जो है वो Rh positive को एक्सपोज होता है तो ये फॉर्म करता है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज, लड़ने के लिए antibody formation. So if Rh negative is exposed to Rh positive type, it will form antibodies और उससे वो लड़ने लगेगा। एंटीबॉडीज का काम क्या है? हमको प्रोटेक्ट करना। तो वो Rh positive जो है उसको एक फॉरेन पार्टिकल या फॉरेन ऑर्गेनिज्म मान के उससे लड़ने लगता है। तो इसीलिए जब भी हम लोग ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं, यानी कि अगर जैसे आपने देखा होगा कि जब भी आप ब्लड डोनेट करते हो वो स्क्रीन होता है बहुत सारे प्रोसेसेस में, Rh positive या नेगेटिव स्क्रीनिंग भी उसकी की जाती है, क्योंकि अगर Rh negative blood वाले को Rh positive दे दिया तो उसकी बॉडी उसको रिजेक्ट कर देगी और बहुत ज़्यादा फिर एक तरीके से केओस हो जाएगा जिसको संभालना बहुत मुश्किल होगा। तो Rh screening भी ABO blood groups जो होते हैं उनकी जैसी स्क्रीनिंग ही इंपॉर्टेंट है सेम लेवल पे। अब इसका एक बहुत इंटरेस्टिंग केस है, उस केस के लिए एक फिनोमिनन है, उसका नाम है erythroblastosis fetalis. अब होता क्या है, for example let's take a mother या फिर एक प्रेग्नेंट लेडी है, ठीक है, मदर है और उसका बेबी है, she is pregnant, अभी प्रेग्नेंट है, बेबी हुआ नहीं है। मान लीजिए जो मदर है वो है आपकी RH negative और जो फीटस है, जो बेबी है, वो है आपका RH positive. पहली प्रेगनेंसी है, प्लेसेंटा की वजह से बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन है और दोनों ब्लड टाइप जो है वो मिक्स नहीं होते, एवरीथिंग फाइन। डिलीवरी के टाइम पे मान लीजिए कि जो बेबी का ब्लड है वो किसी तरह मदर के ब्लड से मिक्स हो जाता है, ठीक है, somehow mixing happens during delivery. तो जो मदर का ब्लड टाइप है RH negative, वो RH positive के अगेंस्ट में एंटीबॉडीज तैयार करने में सक्षम हो जाएगा, बट ये बहुत कम है, है ना, बहुत कम अमाउंट में है, मोरओवर वो कंटिन्यू नहीं हो रहा, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब इसके बाद subsequent pregnancy, for example she is pregnant for the second time और थर्ड टाइम, उसमें क्या हुआ, मदर तो RH negative ही रहेगी। अगर सेकेंड या थर्ड बेबी RH positive हो गया, ठीक है, अगर RH positive है और समहाउ अगर मदर का ब्लड प्लेसेंटा क्रॉस कर लेता है और RH positive तक पहुंच जाता है, उसके पास एंटीबॉडीज हैं और वो यहाँ पे फीटस को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, यानी कि जो उसकी पूरी डेवलपमेंट हो रही है, फॉर्मेशन हो रही है, उसको रोक सकता है। It will start killing the blood cells, it will start killing the fetus. अगर किसी तरह वो बच भी गया तो सीवियर अनीमिया या सीवियर जॉन्डिस हो जाएगा। So it is this serious. Hence जब भी ऐसा होता है, जब भी कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है, जब धीरे धीरे फीटस ग्रो करना स्टार्ट होता है, तो वेरियस टेस्ट करवाए जाते हैं ताकि पता चल सके कि मदर का और बेबी का ब्लड टाइप डिफरेंट है, सेम है। अब इसका कोई ना कोई उपाय तो होना ही चाहिए। उपाय ये है कि फर्स्ट डिलीवरी के टाइम पे अगर मदर RH negative है, बेबी RH positive है, तो मदर को एंटी RH antibodies administer की जाती हैं ताकि जो ये कंडीशन है erythroblastosis fetalis ये ना अकर हो। क्लियर है? देखिए, फर्स्ट प्रेगनेंसी है, mother is RH negative, baby is RH positive. वैसे कोई मिक्सिंग ब्लड नहीं होगी, प्लेसेंटा है आपकी प्रॉपर प्लेस पे है, सब कुछ है, बट डिलीवरी के टाइम पे हो सकती है। अगर डिलीवरी के टाइम पे मिक्सिंग होती है ब्लड की, तो जो मदर का RH negative आपका जो ब्लड टाइप है वो पॉजिटिव के अगेंस्ट आपकी एंटीबॉडीज बनाना शुरू कर देगा।
अब आते हैं सेकेंड या थर्ड प्रेगनेंसी में, सबसीक्वेंट प्रेगनेंसी में, उसमें अगर सेम कंडीशन होती है कि बेबी RH positive है और mother is again Rh negative, तो वहाँ पे जो एंटीबॉडीज बनाने की क्षमता है और किसी तरह ब्लड अगर लीक हो गया और फीटस तक पहुंच गया, it will start killing the cells. वो या तो ख़त्म ही कर देगा या फिर सीवियर अनीमिया या जॉन्डिस होने के भी चांसेस होते हैं। So this is that. And इसको प्रिवेंट करने के लिए, ये चीज़ ना हो, इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या कहते हैं, एंटी RH antibodies administer करते हैं, जिससे ये कंडीशन रोकी जा सकती है सबसीक्वेंट प्रेगनेंसीज में। So this is all about erythroblastosis fetalis. Easy है, पढ़ना तो पड़ेगा, एक बार रिवाइज करना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा सा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत है कि किस तरीके से RH positive और नेगेटिव में डिफरेंस आता है, वो यहाँ पे दिया है। आपको समझना होगा कि why is it necessary. ये जब आप पूरा एक टॉपिक पढ़ लेंगे, आपको ये आंसर करना आना चाहिए कि why is it necessary कि RH negative या RH positive है, ये हमें जानना है। दूसरी बात, erythroblastosis fetalis क्या होता है और इसको कैसे प्रिवेंट करते हैं। ये तीन क्वेश्चन आपको समझ में आने चाहिए, आपको आंसर करना आना चाहिए when you are done with this topic. ठीक है, सो फटाफट इसको NCERT से पढ़ डालिए, फटाफट इसके क्वेश्चन सॉल्व कर दीजिए। कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट्स में हमें बताइए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया लिंक्स है, आप वहाँ हमारे साथ जुड़िए। उसके अलावा सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के वीडियोस कंटिन्यूसली आ रहे हैं एंड I am hoping कि आपको इनसे अच्छी खासी हेल्प भी मिल रही होगी। सो जुड़े रहिए, फटाफट पढ़िए, क्वेश्चन सॉल्व करिए। Start studying, keep safe and take care.